हेलो फ्रेंड्स, या जैसा कि हम लोग जानते हैं कि आप लोगों का ACCOUNTS का बोर्ड एग्जाम होने वाला है एंड I hope आप लोगों की प्रिपरेशन अच्छे से हो रही है। तो भाई आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला डिस्कशन का वो है important theory questions for two thousand nineteen boards accountancy class twelfth. My name is Harsh and let's start. तो भाई क्या क्या ऐसे क्वेश्चंस है थियोरेटिकल या किस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं अकाउंटेंसी में थ्योरी में। तो भाई वो कुछ इस तरीके से, सबसे पहला टाइप जो आपके क्वेश्चन का वो है डिफरेंट आइटम्स। भाई डिफरेंट आइटम्स होती है रिसीट्स एंड पेमेंट अकाउंट की, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट की और बैलेंस शीट की, जो कि भाई आपके NPO chapter से है। तो भाई NPO chapter जब भी आप लोग पढ़ोगे ना तो इन सारी आइटम्स के बारे में अच्छे से पढ़ लेना कि रिसीट्स एंड पेमेंट अकाउंट में क्या जाता है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में क्या जाता है और बैलेंस शीट में क्या क्या जाता है। तो भाई इस इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि रिसीट्स एंड पेमेंट अकाउंट में क्या क्या आइटम्स जाती हैं, इनकम एंड एक्सपेंडिचर में क्या क्या आइटम्स जाती है और बैलेंस शीट में क्या क्या आइटम्स जाती है। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आप लोग जाके देख सकते हो। तो भाई डिफरेंट आइटम्स आप लोगों से पूछ सकता है, कोई भी एक आइटम पूछेगा बताओ ये रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट में कहाँ जाएगी या इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में कहाँ जाएगी आइटम, या फिर बैलेंस शीट में कहाँ जाएगी NPO में। तो भाई इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं आपके एग्जाम में। दूसरा टाइप क्या है भाई different items of vertical balance sheet. जो आपकी बैलेंस शीट है vertical analysis of financial statement वाली बुक वाली में जो आपकी बैलेंस शीट का भाई फॉर्मेट है उसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। उसकी आइटम जनरली आप लोगों से पूछ लेते हैं कि करंट एसेट में जाएगा या नॉन करंट एसेट है, ये नॉन करंट लायबिलिटी है, करंट लायबिलिटी है, सब हेड क्या है इसका, मेजर हेड क्या है। तो भाई ऐसे क्वेश्चन ज्यादातर एग्जाम में देखने को मिलते हैं। और आपका क्या पूछेगा, आपसे पूछेगा ऑब्जेक्टिव क्या है बताओ कैश फ्लो स्टेटमेंट का। कोई भी एक या दो ऑब्जेक्टिव आप लोगों से पूछ सकते हैं, बताओ कैश फ्लो स्टेटमेंट के क्या ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। तो भाई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है ये। और क्या है items of which activity under cash flow statement. भाई इस टाइप के क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में आते हैं। आपको कोई आइटम दे दी जाती है और आपसे पूछता है कि बताओ ये फाइनेंसिंग एक्टिविटी है या ये दूसरी एक्टिविटी में इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है या कोई और एक्टिविटी। तीनों में भाई तीन एक्टिविटी होती है आपकी, financing activity, investment investment activity या ऑपरेटिंग एक्टिविटी। तो भाई तीनों में से कहाँ पे ये जाएगा आप बताओ हमें। तो भाई इस टाइप के क्वेश्चन आपको काफी बार एग्जाम में देखने को मिलते हैं। अब भाई जो नेक्स्ट टाइप है वो है रिवैल्यूएशन अकाउंट के बारे में, रियलाइजेशन अकाउंट के बारे में कि ये सब क्यों बनते हैं, रिवैल्यूएशन का क्या फायदा होता है या रियलाइजेशन अकाउंट का क्या फायदा होता है। तो भाई किसी भी अकाउंट के बारे में पूछते हो तो आप लोग वहां पे आंसर करना होता है आपको भाई। तो इस दो टाइप के क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए जिसमें रिवैल्यूएशन और रियलाइजेशन, भाई ये वाले अकाउंट ज्यादा बनते हैं तो इनको देख लेना कि ये अकाउंट क्यों बनते हैं, why it is necessary to revalue और रियलाइज। तो भाई दोनों को अच्छे से पढ़ लेना। सिक्स जो आपको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है वो है when securities premium is utilise. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सिक्योरिटीज प्रीमियम को आप कब और कहाँ पे यूटिलाइज कर सकते हो, ये कंपनी वाले चैप्टर क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है ये, इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। सेवंथ भाई जो आपका टॉपिक रहने वाला है वो when fixed capital partners में चेंज, कब फिक्स्ड कैपिटल पार्टनर्स की चेंज हो सकती है, ये ये वाला क्वेश्चन भी काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। Eighth, when government can dissolve a firm, government कब डिसॉल्व करती है फर्म को।
कौन से ऐसे रीजंस होते हैं जिनके लिए गवर्नमेंट को डिसॉल्व करना पड़ता है फर्म को, बता दो। ये टॉपिक भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस टाइप के क्वेश्चन में एग्जाम में आपको देखने को मिलते हैं। तो भाई आठ तरह के मैं आपको बता दी किस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। थियोरेटिकल, ज़्यादा THEORY क्वेश्चन नहीं आएंगे, टेन मार्क्स तक की आपकी THEORY आएगी। तो भाई एट्टी में से टेन मार्क्स में जो आपके क्वेश्चन आते हैं जिस टाइप के मैंने आपको बता दिए कि इन इन टाइप्स के क्वेश्चन ये एग्जाम में आपको देखने को मिलते हैं। तो भाई इन टाइप के क्वेश्चन को अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। अगर फिर भी कोई दिक्कत आएगी तो भाई मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ, साथ साथ मुझे ये बताओ कि आप लोगों की प्रिपरेशन कैसी चल रही है। तो भाई तब तक के लिए all the very very best for your board exam. Thank you.